Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 17 जुलाई को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है the problem with billionaire consumption. ये आर्टिकल अंबानी की जो शादी में कंजम्पशन हो रहा है उससे रिलेटेड है और इस आर्टिकल के थ्रू हम एथिकल इश्यूज और इकोनॉमिक इम्पैक्ट के बारे में बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से भी और प्री के पर्सपेक्टिव से भी। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है शी इजंट जस्ट अ लाभार्थी। ये आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है वुमेन एम्पावरमेंट के पर्सपेक्टिव से, मेंस के पर्सपेक्टिव से रिलेटिवली ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। लास्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है डोंट डिनाई स्कूल। इस आर्टिकल में हम समग्र शिक्षा अभियान स्कीम को डिस्कस करेंगे। ये स्कीम इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में आपको पूछी जा सकती है, मेंस में आप इसे यूज़ कर सकते हैं और इसी से रिलेटेड केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में कुछ टसल चल रही है उसे भी डिस्कस किया जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको मेंस के लिए यार लिखने में काम आएगी, है ना, एग्जाम्पल लिखने में। सो ये तीन आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारा telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, सिंप्लीफाइड Civil Services आप सर्च करिए और डायरेक्टली telegram ज्वाइन करिए। और उसकी लिंक भी नीचे दी गई होगी, मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा लिंक, डायरेक्ट क्लिक करेंगे डायरेक्ट ज्वाइन हो जाएंगे। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है the problem with billionaire consumption. यह आर्टिकल thehindu में आया है। G S three economy mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। जी एस फोर एथिक्स के पर्सपेक्टिव से भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ कंसेप्ट कवर कर लेंगे हम इकॉनमी के, इन्वेस्टमेंट, कंजम्पशन, डिमांड, ये सारी चीज़ें कवर करेंगे। इसके अलावा गोल्डन रूल ऑफ कंजम्पशन के बारे में बात करेंगे। ठीक, तो ये आपके प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। 2025 में यहाँ से क्वेश्चन दिख सकता है। अब आप, अ, जो इस आर्टिकल की हेडिंग है उससे समझ तो गए होंगे कि आर्टिकल किसके ऊपर आया है, never ending marriage of Ambanis. पता नहीं कितने साल से ये शादी चल रही है, है ना। पूरे समय सोशल मीडिया में हर जगह आप देखें तो सिर्फ यही दिख रहा है कि कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, आज गाना चल रहा है और बहुत बहुत ही ज़्यादा लग्जूरियस वे में ये शादी चल रही है। पर इसी के साथ साथ आपने ये भी देखा होगा बहुत सारे ऐसे पोस्ट भी चल रहे हैं। इंडिया एज अ कंट्री देखें तो 25-30 करोड़ लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं मिल रही है और एक आदमी जो है इतना पैसा सिर्फ कंजम्पशन के ऊपर खर्चा कर रहा है, कपड़ों के ऊपर खर्चा कर रहा है, करोड़ ऑफ रुपीज़, और खाने के ऊपर खर्चा कर रहा है। इससे बेहतर तो कुछ लोगों को, गरीबों को खाना बांट दे, इस तरह के पोस्ट देखे होंगे। So there is a ethical dilemma clearly यहाँ दिखाई दे रहा है हमें। तो इस एथिकल इशू के बारे में बात करेंगे। उसके अलावा इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से भी डिस्कशन करेंगे कि ये जो कंजम्पशन किया जा रहा है, जो लेविश एक्सपेंडिचर किया जा रहा है, इसका इकॉनमी में क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इन द लॉन्ग रन। तो ये सारे जो है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करेंगे, है ना। हमें अंबानीज की शादी से मतलब नहीं है, एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू के बारे में बात करेंगे कि कंजम्पशन के इम्पैक्ट क्या होते हैं इकॉनमी में इन द शॉर्टर और लॉन्गर रन, और इन्वेस्टमेंट के इम्पैक्ट क्या होते हैं इकॉनमी में इन शॉर्ट और लॉन्ग रन। चीज़ें क्लियर है? तो सबसे पहले एथिकल इशू से शुरू कर लेते हैं। एथिकल जो डिलेमा है उसकी बात करते हैं। जी एस फोर में आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बिल्कुल पूछ सकते हैं, ठीक। सो यहाँ पर अगर हम बिलियनायर के डिफेंस में बात करें तो अगर लिबरल कैपिटलिस्ट डेमोक्रेसी में देखा जाए तो जो पर्सन होता है, है ना, जो भी पीपल हैं उनको फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं and they have right to property. उनके पास अपनी संपत्ति का अधिकार होता है और उनको ये नहीं बताया जा सकता कि वो अपनी प्रॉपर्टी का कैसे यूज़ करें, अपने पैसों का कैसे इस्तेमाल करें, क्योंकि ये उनका फंडामेंटल राइट है, ये उनकी प्रॉपर्टी है, वो जैसे चाहें वैसे उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वो चाहें तो वो जला दें, अगर वो चाहें तो इस तरीके से कंजम्पशन करें, लेविश लग्जरी लाइफस्टाइल जिए। सो ये उनका जो है प्रेरोगेटिव है कि वो कैसे इस पैसों को यूज़ कर रहे हैं। आप उनको जो है ये नहीं बोल सकते कि भाई तुम जो है ये पैसा क्यों वेस्ट कर रहे हो, गरीबों को खाने खिला। अरे भाई उनका पैसा, उन्होंने मेहनत करी, उन्होंने कमाया, वो बिलियनायर बने हैं, तुम लोग तो नहीं बने हो, तो तुम उनको कैसे बता रहे हो कि तुम ये पैसा कहाँ खर्चा करना है कहाँ नहीं। तो ये एक पहला जो है पॉइंट होगा। और एथिकल थ्योरी में है ना, वो थ्योरी जो कि फ्रीडम को सपोर्ट करती है, प्राइवेट प्रॉपर्टी को सपोर्ट करती है, वो सारी थ्योरीज को भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। अगर आपने थ्योरीज पढ़ी होगी तो आप बहुत सारी ऐसी थ्योरीज को according to this, according to this, ये ये आर्गूमेंट है, तो दो तीन आर्गूमेंट आप अलग अलग थ्योरीज का यूज़ करके दे सकते हो, ठीक। अब यहाँ अपन ये नहीं बोल सकते कि भाई इनइक्वालिटी इनके कारण है, है ना। इनइक्वालिटी है इंडिया में नो डाउट, बहुत ज़्यादा इनकम और वेल्थ इनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है। रीसेंट रिपोर्ट हमने काफ़ी आर्टिकल में डिस्कस भी की है कि इंडिया में जो इकॉन इनइक्वालिटी है इनकम और वेल्थ, वो लगातार इंक्रीज़ हो रही है और एक्सपोनेंशियली बढ़ रही है, ठीक। लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि ये इनकी गलती है। कैपिटलिस्ट लोग क्या बोलेंगे कि ये आपके इम्परफेक्ट मार्केट स्ट्रक्चर की मिस्टेक है। इम्परफेक्ट मार्केट स्ट्रक्चर मतलब कि आपने एडिक्वेट मेजर्स नहीं लिए हैं जिसके थ्रू कंपटीशन बढ़ाया जाए। अगर प्योर कंपटीशन रहता, फ्रीडम होती मार्केट में, तो ये जो इनइक्वालिटी होती ये कम हो जाती और हर कोई मार्केट का एक्सेस कर पाता और अपने लिए एडिक्वेट वेल्थ इकट्ठा कर पाता। सो ये इनइक्वालिटी अपने आप कम हो जाती। तो ये एक आर्गूमेंट जो है काय में आ जाएगा, डिफेंस में आ जाएगा। किसके, अंबानीस के या फिर कोई भी अगर वो बिलियनायर एक्सपेंडिचर या कंजम्पशन कर रहा है, आपके ऊपर भी आ सकता है। अगर आप अपनी लाइफस्टाइल इस तरीके से जी रहे हैं कि आपके, आप जो भी पैसा कमा रहे हैं उसमें कंजम्पशन ज़्यादा कर रहे हैं, तो आपके ऊपर भी ये एप्लीकेबल हो सकता है ना। आप भी बोल सकते हो मेरे बाप का पैसा मैं कुछ भी करूँ, ठीक। तो ये आर्गूमेंट तो बिल्कुल आ, हर जगह सूट करता है। नेक्स्ट क्या है, अपोजिट पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम की बात कर लेते हैं, अपोजिट व्यू की बात कर लेते हैं। अभी हमने क्या देखा, लिबरल डेमोक्रेसी के बारे में बात की थी, कैपिटलिस्ट डेमोक्रेसी के बारे में बात की थी। अब हम मार्क्सिज्म के बारे में बात करेंगे या फिर लेफ्टिज्म के बारे में बात करेंगे। सो अकॉर्डिंग टू लेफ्टिस्ट या फिर मार्क्सिज्म, जो भी वैल्यू क्रिएट हो रही है वो कौन क्रिएट कर रहा है? लेबर्स क्रिएट कर रहे हैं। तो जो प्रॉफिट का एक्सट्रैक्शन किया जा रहा है वो बेसिकली लेबर्स का लेजिटिमेट राइट है। इसका मतलब जो भी प्रॉफिट बन रहा है वो लेबर्स में बांटना चाहिए था, रेदर देन कि आप सारा का सारा जो प्रॉफिट है वो किसको दे दें, एक कैपिटलिस्ट ओनर को दे दें, ओनर सारी चीज़ें ओन करे। तो ये किसका कहना है? मार्क्सिज्म का। Thus all form of billionaire consumption is illegitimate since private riches are generated through a denial of rightful claim of worker. क्योंकि ये जो भी पैसा ये वैल्यू बनाए हैं ये सब वर्कर का मेहनत का है, इसलिए उनका राइटफुल क्लेम बनता है और उनसे गलत तरीके से ये पैसा लिया गया है, इसलिए किसी भी तरह का कंजम्पशन, लेविश कंजम्पशन जो बिलियनायर कर रहे हैं वो इलेजिटिमेट है। तो ये आर्गूमेंट आपका अदर साइड का आर्गूमेंट हो जाएगा। The coexistence of a large working class with low wages and small number of billionaires does not arise because of faulty market mechanism but is an undeniable feature of capitalism itself. ठीक, तो मार्क्सिस्ट ने ये कहा था कि भाई ये लेबर्स के लिए लो वेजेस और स्मॉल नंबर ऑफ बिलियनायर्स, इससे इनइक्वालिटी हो रही है, इसमें मार्केट की गलती नहीं है, इसमें कैपिटलिज्म की गलती है और कैपिटलिज्म के कारण ये हो रहा है, इसलिए इस सिस्टम को ही हटाने की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये रेडिकल थॉट ही यहाँ से आया था कि जो लेबर है उनका एक्सप्लॉयटेशन होते रहेगा, कुछ हैव होंगे कुछ हैव नॉट होंगे, हैव बहुत कम नंबर में होंगे जिनके पास सब कुछ होगा, हैव नॉट जिनके पास बहुत कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, तो ये ज़्यादा नंबर में होंगे और फिर ये क्लास स्ट्रगल होगा वर्किंग क्लास और ओनर्स के बीच में, और फिर रिवॉल्यूशन होगा और फिर कम्युनिज्म आएगा। समझ में आया क्या? तो यहाँ से ये कम्युनिस्ट वाली थ्योरी थी, पर इनका लॉजिक क्या है वो आपको समझ में आया। लॉजिक ये है कि जितना भी पैसा जो बना के दे रहा है प्रॉफिट वो लेबर बना के दे रहा है, इसलिए बिलियनायर जो है ये जो प्रॉफिट एक्सपेंडिचर कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है, ये इलेजिटिमेट है। ठीक, एक और थ्योरी है, यहाँ नहीं दी है, मैं आपको बता देता हूँ वो भी, उसके हिसाब से भी आप लिख सकते हैं, वो है गांधी जी की ट्रस्टीशिप थ्योरी। गांधी जी ने क्या कहा था? वॉलेंट्री सोशलिज्म की बात कही थी। उन्होंने ये कहा था कि जितने भी आपकी कैपिटलिस्ट क्लास हैं वो अपने आप को क्या समझें, ट्रस्टी समझें, और वो बेसिकली जो वर्कर्स हैं है ना, उनके एज अ कंपनी को ट्रस्ट की तरह समझें, एनजीओ की तरह समझें, और जो भी पैसा आ रहा है अपने इस्तेमाल के लिए सिर्फ उतना रखें जितना ज़रूरी है और बाकी सारा चैरिटी या फिर वर्कर्स के ऊपर खर्चा करें, है ना। इलाहाबाद सॉरी अहमदाबाद टेक्सटाइल जो आप मील्स वाला केस याद होगा, उसमें बोनस देने के लिए जो है गांधी जी ने सत, सत्याग्रह किया था। तो यहाँ पर ट्रस्टीशिप अगर थ्योरी भी हम फॉलो करें तो उसके हिसाब से भी ये गलत है, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरत से ज़्यादा कंजम्पशन किया जा रहा है। यहाँ पर आप देखें तो अंबानी फ्लेक्स कर रहे हैं, है ना, पता नहीं इतना इतना लंबा शादी करके क्या दिखाना चाह रहे हैं, अपना इतना पैसा दिखाना चाह रहे हैं कि भाई देखो हमारे पास इतना ज़्यादा पैसा है, हम इतने पावरफुल आदमी हैं। इसके अलावा और कोई ऐसा रीज़न यहाँ पर दिखाई नहीं देता है, है ना। अननेसेसरली मैरिज में कंजम्पशन करना बहुत ही फालतू चीज़ है, क्योंकि आप लोग भी लेट से फ्यूचर में शादी करेंगे तो जब भी आप शादी करेंगे आप खूब खर्चा उसमें करते हैं, 10 लाख 15 लाख 20 लाख दहेज और एंड ऑल, ये डावरी वगैरह, मतलब अब नाम बदल गया है, गिफ्ट के नाम पे दिया जाता है, लड़की को दिया जाता है, लेकिन स्टिल ये सारी चीज़ें चल रही है। तो जो लड़की की फैमिली है उनमें फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा क्राइसिस आ सकता है, लड़कों का भी बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तो दोनों साइड से बहुत ज़्यादा कंजम्पशन में खर्चा हो रहा है। और अननेसेसरली कंजम्पशन से कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि उसके बावजूद भी कोई सेटिस्फाई होकर नहीं जाएगा। कोई ना कोई आके बोलेगा यार बढ़िया था लेकिन पान अच्छा नहीं था, पान था तो लेकिन बढ़िया नहीं था, उसमें सुपारी नहीं थी, या फिर ये बोल के जाएगा बढ़िया अरेंजमेंट था लेकिन एसी जो है ठंडा नहीं किया। तो ये चीज़ आप कितना भी कर लें किसी को खुश नहीं कर पाएंगे, तो बेहतर है कि इस तरह के कंजम्पशन एक्सपेंडिचर से बढ़े बचे। सो यहाँ पर हमारी ट्रस्टीशिप थ्योरी के हिसाब से भी ये जो कंजम्पशन है ये इलेजिटिमेट है, है ना। तो इस तरीके से आप अलग-अलग एथिकल आर्गूमेंट्स दे सकते हैं और भी थ्योरीज का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चीज़ें क्लियर है नाउ. अब इकोनॉमी इम्पैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं, जो मेजर बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, ये हमारे बिलियनायर्स हैं, या फिर नॉर्मल हम लोग जो अब खुद ही जो कंजम्पशन कर रहे हैं, अगर ये कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आपके लिए भी ये एप्लीकेबल है, ठीक है। सो बिलियनायर ने कंजम्पशन किया, लेट से उसने शादी में बहुत सारे क्लोथ्स खरीदे। अब जब क्लोथ्स खरीदेगा तो ऑब्वियस है कि कपड़ों की जो डिमांड होगी वो इंक्रीज होगी, so it's increases the aggregate demand in the economy. अब इंडिया की इकॉनमी की अगर मैं बात करूँ तो इंडिया डेवलपिंग कंट्रीज़ है, और डेवलपिंग कंट्री में आइडल कैपेसिटी होती है, हमेशा अनएम्प्लॉयमेंट रहता ही रहता है। ऑलरेडी जो आपके पास प्रोडक्टिव मशीन है उसमें भी प्रोडक्शन कम्प्लीटली एफिशिएंटली नहीं हो रहा होता है, मैक्सिमम नहीं हो रहा होता है। तो इन्हीं कंपनी में जहाँ पर प्रोडक्शन बढ़ाया जा सकता है वहाँ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा और उसके कारण कुछ एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ जाएगा। समझ में आ रहा है क्या? आइडल कैपेसिटी का मतलब ऑलरेडी मशीनें रखी हुई हैं लेकिन एम्प्लॉय इतने ज़्यादा जो है एम्प्लॉयड नहीं हैं क्योंकि इतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है, ठीक। जैसे ही ये डिमांड बढ़ेगी नई कंपनियां नहीं खुलेगी, नए प्लांट नहीं लगेंगे, जो ऑलरेडी प्लांट थे उसी में प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, that's it. इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। कुछ लेबर को रख लिया जाएगा, चार और लेबर रख लिए ताकि ये जो भी ऑर्डर आया है उसको पूरा किया जाए। So it increases the employment but it does not increase the labour productivity और रियल वेजेस ऑफ लेबर्स। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ना ही ये लेबर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ कर रहा है और ना ही रियल वेजेस इंक्रीज़ कर रहा है। थोड़े बहुत लोगों को और रख के ओवरऑल क्या करेगा, जो लेबर प्रोडक्टिविटी होगी वो उतनी ही रहेगी या कम हो जाएगी और रियल वेजेस भी नहीं बढ़ने वाली है। चीज़ें क्लियर है क्या? सो कंजम्पशन करने से अगर हम शॉर्ट रन में देखें तो आपको ग्रोथ भी दिख सकती है एम्प्लॉयमेंट राइज भी दिख सकता है, लेकिन इन द लॉन्ग रन कुछ फ़ायदा हो रहा है क्या? नहीं होगा। क्यों? जैसे ये डिमांड ख़त्म होगी, वापस ये जो एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट दिया था, जिन लोगों को एम्प्लॉय किया था, उन्हें बाहर कर दिया जाएगा, जैसे ये एग्रीगेट डिमांड कम होगी और वापस इकॉनमी जैसी चल रही थी वैसी होगी। चीज़ें क्लियर है क्या? तो यहाँ पर आप कंजम्पशन का इम्पैक्ट देख रहे हैं जो हम लोग हम लोग जो पर्सनली कर रहे हैं या फिर बिलियनायर्स करते हैं। चीज़ें क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं, अगर हम लोग का फोकस इन्वेस्टमेंट पे हो तो बात अलग हो जाती है, है ना। तो इकॉनमी को बहुत बेनिफिट होता है in the short run, in long run as well. Economy में अगर हम लॉन्ग रन का देखते हैं तो ज़्यादा अच्छी बात है, लॉन्ग रन ग्रोथ अच्छी हो सकती है, लॉन्ग रन कंजम्पशन भी अच्छा हो सकता है और एक सस्टेनेबल ग्रोथ साइकिल डेवलप होती है। कैसे होती है ये देख लेते हैं। लेट से कि अगर अंबानी ने स्विंग मशीन पर इन्वेस्ट किया होता, ठीक है, अब इन्होंने इन्वेस्ट किया स्विंग मशीन खरीदने पे, क्लोथ्स पे नहीं, तो ये क्या है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, है ना, हमने मशीन खरीदी। अब इससे क्या होगा, आप क्लोथ्स का प्रोडक्शन कर सकते हैं। सो यहाँ स्विंग मशीन से डिमांड बढ़ेगी, स्विंग मशीन की डिमांड बढ़ गई। ओवरऑल जो है आपको जब आप इस तरह का इन्वेस्टमेंट करेंगे तो लोगों को रखना पड़ेगा, लोगों को रखेंगे तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा और इकॉनमी की प्रोडक्टिव कैपेसिटी बढ़ रही है। पहले जितना भी मशीन था उससे 100 क्लोथ्स बनते थे, सडनली मशीन इंक्रीज़ हो गई तो अब 200 क्लोथ्स बन सकते हैं इकॉनमी में। सो प्रोडक्टिव कैपेसिटी इकॉनमी की इंक्रीज हो गई है, अब ज़्यादा प्रोडक्शन हम कर सकते हैं। चीज़ें क्लियर है। नेक्स्ट क्या होगा, जो आपने फैक्ट्री लगाई है उसके लिए आपको लोगों को एम्प्लॉय करना पड़ेगा, तो एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा फॉर स्विंग प्रोडक्शन, है ना। तो आप फिर ये स्विंग मशीन के प्रोडक्शन के लिए लेबर्स रखना शुरू करेंगे। चूँकि ये सेमी स्किल्ड लेबर होंगे, क्योंकि इन्हें मशीन चलानी है तो ऑब्वियस है इनकी इनकम ज़्यादा होगी। अब इनकी इनकम ज़्यादा होगी तो रियल इनकम राइज होगी और इनकी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी, क्योंकि ये है ना, यही लेबर पहले चूँकि नई मशीन लगाई गई है तो नई मशीन में अब ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाएंगे। एक आदमी ज़्यादा प्रोड्यूस कर पा रहा है तो उसकी प्रोडक्टिविटी पर डे की बढ़ रही है और इसलिए उसकी इनकम भी ज़्यादा होनी चाहिए। चूँकि रियल इनकम बढ़ रही है तो ग्रोथ तो बढ़ेगी ही और ये ग्रोथ लॉन्ग टर्म में इंक्रीज़ होगी। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये जो लोग एम्प्लॉय हुए हैं, है ना, और इनकी इनकम भी बढ़ गई है, तो ये क्या करेंगे, क्लोथ्स कंज्यूम करेंगे। क्लोथ्स कंज्यूम तो डेली कंजम्पशन तो करना पड़ेगा ना, तो ये लोग क्लोथ्स कंजम्पशन करेंगे और क्लोथ्स कंजम्पशन करेंगे तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ेगा और ओवरऑल अगर आप देखें तो इन्वेस्टमेंट करने से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी इंड्यूस हो रहा है। लेकिन सिर्फ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर अगर हम करते हैं तो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर इंड्यूस नहीं होता है। यहाँ पर हमें मल्टीप्लायर इफेक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि ये लोग जो कि एम्प्लॉयड हुए हैं वो daily consumption essential item consume करेंगे, क्लोथ्स कंज्यूम करेंगे, तो आपको ऑटोमेटिकली जो क्लोथ्स की डिमांड है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पर बेसिकली हो क्या रहा है, कंक्लूजन क्या है, कंजम्पशन करोगे तो एम्प्लॉयमेंट ज़रूर बढ़ेगा शॉर्टर पीरियड के लिए, ग्रोथ ज़रूर बढ़ेगी शॉर्टर पीरियड के लिए, लेकिन फॉर the long run हमें फोकस किस पे करने की ज़रूरत है? इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या क्या इंड्यूस कर रहा है? कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी इंड्यूस कर रहा है और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर तो कर ही रहा है, क्योंकि हम इन्वेस्ट ही कर रहे हैं पहले। सो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इंड्यूस हो सकता है, लेकिन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर से इन्वेस्टमेंट इंड्यूस नहीं होता है। नाउ कीन्स के बारे में बात कर लेते हैं, उनके क्या व्यूज़ हैं। ठीक, capitalist society rest on a peculiar social contract. उनके हिसाब से जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है वो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट पर रिलाई करती है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या है? जो कैपिटलिस्ट क्लासेस होंगी वो उनको अलाउ किया जाएगा कि वो जितनी चाहे उतनी वेल्थ ओन करें, जितना चाहे प्रोडक्शन जो है करें, आउटपुट कंट्रोल करें, कंट्रोल ऑफ फुल प्रोडक्शन, ये सारी चीज़ें किसके पास है? कैपिटलिस्ट क्लास के पास है। बस उनको इंश्योर करना है इकॉनमी में high level of investment that generate sufficient employment and rising productivity. सिर्फ इतना सा काम है कि आप जितना, जितनी चीज़ें वेल्थ कमाना है कमाओ, लेकिन इकॉनमी में आपको इन्वेस्टमेंट हाई लेवल पर रखना पड़ेगा। अगर आप हाई लेवल इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एम्प्लॉयमेंट, सफिशिएंट एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा और प्रोडक्टिविटी भी राइज हो जाएगी। तो ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट पर क्या करते हैं, रिलाई करते हैं कैपिटलिस्ट सोसाइटी। अगर ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक हुआ, मतलब इन्वेस्टमेंट नहीं किया, सिर्फ वेल्थ जनरेट कर रहे हैं, तो ये कैपिटलिस्ट सोसाइटी धीरे धीरे ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि वही हैव और हैव नॉट ये वाली सिचुएशन आ जाएगी जब इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा राइज हो जाएगी और फिर लोग जो है, है ना, ये जो कुछ लोग कैपिटलिस्ट क्लास है वो उनके अगेंस्ट में स्ट्रगल शुरू कर देंगे। ठीक, the greater the share of profit invested the greater is the economic welfare, ये कीन्स का पर्सपेक्टिव रहा है। इसके अलावा जो मेन स्ट्रीम ग्रोथ थ्योरी है उनके हिसाब से the level of per capita consumption is highest when the entirety of profit is investment, this is known as golden rule. ठीक, तो ये सोलो मॉडल भी कहलाता है, आपको नाम जानने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इतना जानिए कि अगर इकॉनमी में जितना भी प्रॉफिट जनरेट हो रहा है वो सारा का सारा इन्वेस्ट हो जाए तो per capita consumption highest level पर होता है। चीज़ें क्लियर है। और ये सबसे ज़्यादा पर कैपिटा कंजम्पशन की बात कर रहे हैं, इसका मतलब हम ओवरऑल इकॉनमी में किसकी बात कर रहे हैं, इक्वालिटी की बात कर रहे हैं। हर एक पर्सन का कंजम्पशन मैक्सिमम कब होगा, जब सारा का सारा प्रॉफिट इन्वेस्ट कर दिया जाएगा। तो ऑब्वियसली इकॉनमी में इनइक्वालिटी कम हो जाएगी और हर कोई इक्वल अमाउंट में कंज्यूम करने लगेंगे, और इसे हम गोल्डन रूल भी कहते हैं। इसको आपको ध्यान रखना है। पर ये एक आइडियल कंडीशन हो जाएगी, पर मॉडर्न सोसाइटी में ये होता है क्या कि सारा का सारा प्रॉफिट इन्वेस्ट कर दिया जाए? ज़रूरी नहीं यार। कई बार जो इन्वेस्टर होते हैं, जो कैपिटलिस्ट क्लास होती है, वो क्या करते हैं, रिस्क देखते हैं, रिस्क ज़्यादा होती है, रिवॉर्ड नहीं होता है, तो फिर वो इन्वेस्ट नहीं करते, अपना इन्वेस्टमेंट पोस्टपोन कर देते हैं। कई बार पैसा पड़ा रहता है तो वो लेविश सेरेमनी में खर्चा कर देते हैं, या फिर बिल्डिंग मेंटेनेंस में खर्चा कर देते हैं, या कुछ भी करते हैं, लेकिन इन्वेस्ट नहीं करते, कंजम्पशन करते हैं। तो कंजम्पशन जब वो करेंगे तो नुकसान किसको होगा, जो वर्कर्स हैं उनको होगा, इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, है ना, क्योंकि इकॉनमी को ओवरऑल नुकसान होगा।
लेकिन अब लिबरल सोसाइटी में आप ये तो नहीं बोल सकते उसको कि भाई तुम्हें हमने पैसे रखने का अधिकार दिया है, राइट टू प्रॉपर्टी दिया है, तो तुम जो है सर्टेन वे में इन्वेस्ट करो। कल को मैं तुम्हें ही बताने लग जाऊँ तो तुम ही बताओगे कि मेरा पैसा है, महा लाइफ महा रूल्स करोगे। तो यही बेसिकली हमारी लिबरल सोसाइटी का इशू भी है। तो यहाँ पर अगर आपने कैपिटलिस्ट को अधिकार दिया है प्रॉपर्टी ओन करने का, लेकिन आप उन्हें ये नहीं बोल सकते कि आप सारा पैसा इन्वेस्ट करिए, ये उनकी मर्ज़ी है, ये उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है कि वो पैसा खर्चा कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं या कंज्यूम कर रहे हैं। चीज़ें क्लियर है? सो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है किसके लिए, इकॉनमी के लिए, और इसी के कारण जो इनइक्वालिटी है वो इंडिया में राइज हो रही है। चीज़ें क्लियर है? हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, क्या है इसमें? कंजम्पशन करोगे तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर तो बढ़ेगा, डिमांड तो बढ़ेगी, लेकिन ओवरऑल ग्रोथ सिर्फ शॉर्ट रन बढ़ेगी। अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो इन्वेस्टमेंट से मल्टीप्लायर इफेक्ट होगा, और मल्टीप्लायर इफेक्ट से क्या होगा, आपका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी बढ़ेगा। सो आपको फोकस ज़्यादा किस पे करना है, आपको फोकस इन्वेस्टमेंट पे करना है। ठीक है, ये प्रोसेस, ये डायग्राम याद रखोगे, बढ़िया नंबर पाओगे। इस तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। चीज़ें क्लियर है? सो ये हमारा आर्टिकल था, होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है she isn't just a लाभार्थी। यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है, G S one Indian society mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन मेंस में आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड। उसमें यहाँ जो आर्टिकल में चीज़ें दी गई है उसमें आप ये सारी चीज़ें हाईलाइट कर सकते हैं। ऐसे के लिए तो इंपॉर्टेंट हो ही जाएगा क्योंकि वुमेन से रिलेटेड है, एक ऐसे आपको वुमेन के ऊपर आता ही आता है, तो ऐसे के पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक, एक इंसिडेंट है, काफ़ी लोगों के लिए फ़नी भी हो सकता है, पर ये रिसेंट न्यूज़ है, है ना, तो उसी कंटेक्स्ट में ये आर्टिकल आया हुआ है। महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश की ये न्यूज़ है, जहाँ पर 11 शादीशुदा महिलाएँ अपने लवर्स के साथ भाग गईं जब उन्होंने सरकार से चालीस हज़ार रुपये रिसीव किए, जो कि फर्स्ट इंस्टॉलमेंट थी प्रधानमंत्री आवास योजना की। जैसे ही पहली इंस्टॉलमेंट उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हुई, अपने पत, अपने लवर्स के साथ भाग गई और सारी ग्यारह शादीशुदा महिलाएँ थीं। सो, ये पहली बार नहीं है, इसके पहले भी इस तरह का केस लास्ट ईयर भी देखने को मिला था बाराबंकी डिस्ट्रिक्ट में, जहां चार महिलाएं इस तरीके से भाग गई थी। जो हस्बैंड है ऑब्वियसली उन्होंने कंप्लेंट की, उन्होंने बताया कि ये हमारी बीवी भाग गई है और मिसयूज़ कर रही है फंड का, तो तुरंत जो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट है उसे रोक दी गई है। अगर हम इसे इकोनॉमिस्ट के पर्सपेक्टिव से देखें, सीरियस इकोनॉमिस्ट क्या कहेंगे कि ये जो पैसा है ये पैसा लीकेज हो गया, इकॉनमी से बाहर चला गया। इसका मेन पर्पस क्या था? कंस्ट्रक्शन करना था। घर का कंस्ट्रक्शन होता है, एग्रीगेट डिमांड बढ़ती, इन्वेस्टमेंट बढ़ता है एंड ऑल, सारी प्रोसेस मल्टीप्लायर। अब ये क्या होगा, सिर्फ कंज्यूम हो जाएगा। तो ये बेसिकली जो वेलफेयर स्कीम है उसमें केस ऑफ लीकेज है, अगर सीरियस इकोनॉमिस्ट के हम पर्सपेक्टिव से बात करें। यहाँ पर गवर्नमेंट का जो फंड है वो डाइवर्जन, वो डाइवर्ट हो गया है और डाइवर्जन ऑफ गवर्नमेंट फंड हुआ है बेसिकली वेलफेयर स्कीम में। सो ये पैसा वेस्ट हो गया अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिस्ट। लेकिन अगर हम महिलाओं के पर्सपेक्टिव से बात करें तो इसके तीन कंक्लूजन निकल सकते हैं और उन्हीं तीन कंक्लूजन के बारे में यहाँ बात की है ना। आर्टिकल फेमिनिस्ट महिला हैं, उन्होंने लिखा है। तो तीन कंक्लूजन के बारे में डिस्कशन करेंगे हमारा। फर्स्ट क्या है? It reminds us that our romantic autonomy is often underpinned by the economic autonomy. ठीक, तो आपकी जो रोमांटिक ऑटोनॉमी है, आप किसको चूज़ कर रहे हैं एज अ पार्टनर, वो किस पे डिपेंड करती है? आपकी इकोनॉमिक ऑटोनॉमी पे। सो, हमने कई बार सुना है अगर वुमेन को एम्पावर करना है तो आप उन्हें इकोनॉमिकली एम्पावर करिए, जैसी उनकी जॉब लगेगी वो इंडिपेंडेंट हो जाएंगी और फिर वो अपने डिसीजंस खुद ले सकेंगी। सो यहाँ पर देखें तो जो महिलाएं हैं उनकी रोमांटिक ऑटोनॉमी किसके ऊपर डिपेंड कर रही है? इकोनॉमिक ऑटोनॉमी पे। ये हमारा पहला कंक्लूजन हो जाएगा। Feminist scholar and activist highlight how government cash transfer directed towards women can boost their intra household bargaining power and enable many to walk away from unhappy और एब्यूसिव मैरिजेस। सो बहुत सारे फेमिनिस्ट स्कॉलर और एक्टिविस्ट ने हाईलाइट किया है कि किस तरीके से जो गवर्नमेंट का कैश ट्रांसफ़र हो रहा है महिलाओं के अकाउंट में, वो महिला की जो पोजीशन है, जो घर के अंदर पावर डायनामिक्स है, वो किस तरीके से चेंज कर रहा है और महिलाओं के फेवर में आ रहा है। पहले महिला जो है होलली किसके ऊपर रिलाई करती थी फॉर फाइनेंसेस? हस्बैंड के ऊपर रिलाई कर रही थी और जो भी डिसीज़न लिए जाते थे पति के द्वारा ही लिए जाते थे, हस्बैंड के द्वारा लिए जाते थे। लेकिन सडनली चूँकि कैश ट्रांसफ़र महिला के अकाउंट में होने लगा है, सारी स्कीम्स महिलाओं के अकाउंट में ही पैसे डालती है, ऐसे में जो पावर डायनामिक्स है महिलाओं का जो से है डिसीज़न मेकिंग में वो बढ़ रहा है, ऐसी कुछ रिसर्च में भी पाया गया है। और अगर महिलाएं जो हैं अनहैप्पी हैं अपनी शादी में, उसके बावजूद भी तो वो वॉक अवे कर रही हैं एब्यूसिव रिलेशनशिप में। ठीक, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं थोड़ी सी इंटरडिपेंडेंस उन्हें दिखने लगी है कि अगर वो पैसा कमाएंगी तो वो अपनी लाइफ अपने तरीके से जी सकती हैं। ये जो है कौन ने रियलाइज़ करा है? सरकार के फंड्स ने। अगर हम देखें इंडिया में मैरिजेस बहुत आसानी से ब्रेक हो सकती हैं अगर जो महिलाएं हैं वो एंटायरली पति के ऊपर डिपेंड नहीं कर रही हैं for financial security and safe housing. The moment अगर महिलाएं को ये सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाएगी तो वो फिर इंडिपेंडेंटली डिसाइड कर पाएगी, उन्हीं मैरिजेस में रहेगी जहां उन्हें इमोशनल केयर, सपोर्ट और लव मिल रहा है। जहां पर डोमेस्टिक वायलेंस है, एब्यूसिव मैरिज है, वहां पर वो वॉक अवे कर जाएंगी। लेकिन वो नहीं कर पा रही हैं क्योंकि वो इंडिपेंडेंट नहीं है। पर यह एंटायरली सही नहीं है। सोशल प्रेशर भी एक बहुत बड़ा इशू है। इंडिपेंडेंट होने के बावजूद भी कुछ महिलाएं एब्यूसिव रिलेशन में रहती हैं और कंटिन्यूसली रहती हैं। इवन शादी की बात छोड़िए, अब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रिलेशन में भी हमने देखा है कि महिला जो है अच्छा खासा कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब कर रही हैं और स्टिल उन लड़कों के साथ रह रही हैं जो अब्यूसिव हैं, जो उन्हें मारा करते हैं। तो एंटायरली ये बोलना कि एकदम डायनामिक्स चेंज है, ये भी बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन चीज़ें बदल रही है, है ना। जब महिलाओं को ऐसा लगता है कि वो एम्पावर्ड हो रही हैं तो वो अपनी ऑटोनॉमी के साथ डिसीज़न ले सकती हैं। If the state and market strengthen women's ability to take care of ourselves, if law protect our right to create our own community of care, we can marry for the love or walk away from the lack of it. This strengthening, strengthening of personal choice through redistributive policy can only improve the health of our social bonds and connections. So यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि जो आ, सरकार की रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी है, जो कैश ट्रांसफ़र है, वो महिलाओं को क्या कर रहे हैं, एम्पावर कर रहे हैं, उनकी ऑटोनॉमी कहीं ना कहीं बढ़ा रहे हैं, उन्हें टेस्ट दे रहे हैं ऑटोनॉमी का। और फिर वो बहुत सारी महिलाएं वो पैसे लेकर वॉक अवे कर रही हैं अगर वो एब्यूसिव रिलेशन में। चीज़ें क्लियर है। सेकेंड पॉइंट क्या है, It is common to hear politician and policy wonk suggest targeting women for welfare benefits as a reward for female victimhood, votes and good behavior. Generally हमने पॉलिटिशियन को सुना है, इवन जो पॉलिसी मेकर हैं उनको भी हमने सुना है कि महिलाओं को टारगेट करो। एक तो महिलाएं क्या करेंगी, वोट देंगी अगर उनके खाते में पैसे आएंगे, लॉयल रहती हैं महिलाएं। और दूसरा आ, कि भाई फीमेल विक्टिमहुड को भी अपन क्या कर सकते हैं, प्रमोट, कि महिलाएं यार बहुत ही प्रताड़ित हैं इसलिए उनको हमने एम्पावर किया है। तो ये बेसिकली आपने पॉलिसी में सुना होगा। तीसरा क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है, जो एग्जैक्ट लॉजिक है, जो ब्यूरोक्रेट्स का लॉजिक है, वो ये है कि महिलाएं जो हैं जनरली में जो पैसा आता है वो बच्चों पे खर्चा करती हैं, उनके न्यूट्रिशन पे करती हैं, उनके एजुकेशन पे करती हैं। इसलिए महिलाओं के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करने से ओवरऑल पूरे परिवार को बेनिफिट हो सकता है। वहीं पुरुष के अकाउंट में करें तो हो सकता है दारू पी के पूरा पैसा उड़ा दे। तो ये चीज़ इन सारे रीजंस के कारण जो है महिलाओं को टारगेट किया जाता है। पर इस केस में ये भी बताया है कि भाई ज़रूरी नहीं है महिलाएं सती सावित्री हो और जो आपकी एक्सपेक्टेशन है वही पूरी करें। वो हो सकता है कि भाग जाएं, जैसे इस स्कीम, जैसे इस केस में भाग गई हैं और स्कैम कर जाएं। हो सकता है कि वो सब्सिडी लिए और आप जो सोच रहे हैं वहाँ वो खर्चा ना करें। तो यहाँ पर ये एक केस ये भी बता रहा है कि जस्ट हम जो टारगेट कर रहे हैं महिलाओं को उससे सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। Empowered women need not be too eager to prove their trustworthy, ना उन्हें संस्कारी दिखने की ज़रूरत है और ना ही वो जो है डेस्परेट हैं ह्यूमन डेवलपमेंट गोल को अचीव करने के लिए या जीडीपी में कंट्रीब्यूट करने। It is refreshing to pick up a hint of deviance from women in a society where many politicians and powerful coteries see wife as a welfare entitlement and sexually independent women as an enemy of the state. Hence, we can conclude that effective safety nets can make dominant power structure feels very unsafe. So अगर हम यहाँ से कंक्लूड करें तो वो क्या हो सकता है कि अगर इफेक्टिव सेफ्टी नेट्स प्रोवाइड किया जाए, महिलाओं को भी अ, जो है आगे बढ़ाया जाए, उनको कैश ट्रांसफ़र्स किए जाएँ, इफेक्टिव सेफ्टी नेट दिया जाए, तो ऐसे में जो आपका डोमिनेटिंग पावर स्ट्रक्चर है जो कि, अ, बायस्ड है किसके तरफ, मेल के तरफ, वो बहुत ज़्यादा अनसेफ फील कर सकता है और वो ज़्यादा समय तक सर्वाइव नहीं कर पाएगा। ये बेसिकली कंक्लूजन यहाँ पर दिया जा रहा है, जो सेकंड कंक्लूजन है हमारा। थर्ड कंक्लूजन क्या है कि इस तरीके की जो हमारी पॉलिसीज़ होती हैं, जो वेलफेयर स्कीम होती है, उसको हम इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से ही देखते हैं, हमें उसे सोशल पर्सपेक्टिव से उसके ऊपर रिसर्च करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Scheme ought to be understood not only through standard measure of consumption, smoothing and leakages, but also by how those instruments affect the dignity and autonomy of the marginalized. So यहाँ पर हमें इस तरह की रिसर्च करने की ज़रूरत है जिसमें जो स्कीम्स हैं वो किस तरीके से फैमिली की ऑटोनॉमी, फीमेल्स की ऑटोनॉमी और उनकी डिग्निटी को मेंटेन कर रहा है, स्पेशली जो मार्जिनलाइज सेक्शन है यहाँ पर उसकी बात की जा रही है। सो तीन कंक्लूजन यहाँ पर हमारे ये जो रीसेंट इंसिडेंट हुआ है उससे निकल कर आते हैं। होपफुली ये तीन, तीनों चीज़ें आपके लिए क्लियर हो गई होंगी। ये हमारा आर्टिकल था। हमारा नेक्स्ट और आज का लास्ट आर्टिकल है डोंट डिनाई स्कूल्स। यह आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है। जी एस टू एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। समग्र शिक्षा अभियान स्कीम के बारे में बात करेंगे। प्री के पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट है, पहले इसे देख लेते हैं। प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से ये स्कीम कब लॉन्च की गई थी? 2018 में। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? It aims to deliver inclusive, equitable, affordable school education. ठीक, तो इसमें तीन स्कीम को सबस्यूम किया गया था। सर्व शिक्षा अभियान जो कि प्राइमरी लेवल तक के लिए थी, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आपके, अ, हायर सेकेंडरी तक के ये स्कीम्स थी, तो इनको मर्ज किया गया है, एंड टीचर एजुकेशन, ये तीन स्कीम को मर्ज करके इंटीग्रेटेड एक स्कीम बनाई गई है for school education, pre school से बारहवीं तक। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होने का मतलब जो फंडिंग होगी वो सेंटर और स्टेट में डिवाइड होगी। यहाँ पर जो डिवीजन है वो 60% कौन देगा? केंद्र सरकार, और 40% कौन देगा? स्टेट गवर्नमेंट। ठीक, तो ये हमारी क्या है, समग्र शिक्षा अभियान स्कीम है और उसी के ऊपर यहाँ पर आर्टिकल भी आया है। ठीक, सो, अ, एजुकेशन में डिसेंट्रलाइजेशन का बहुत ज़्यादा महत्व है क्योंकि one size fit all approach हम लोग अप्लाई नहीं कर सकते। हर स्टेट में अलग-अलग सिचुएशन और कंडीशन सर्कमस्टांसेस हैं जहाँ पर हमें एजुकेशन को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और इसी, अ, कंटेक्स्ट में अगर देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2018 में समग्र शिक्षा अभियान को लॉन्च किया। इसका मेन जो पर्पस था वो क्या था? It propose to give flexibility to state and union territory to prioritise their intervention. हालांकि ये जो कमिटमेंट टू फेडरलिज्म था ये सिर्फ ऑन पेपर रहा है।
बीजेपी रूल्ड स्टेट में, जैसे कि मध्य प्रदेश और गुजरात में भी इस तरह की कंप्लेंट आ रही है कि जो सरकार है वो एजुकेशन फंड नहीं दे रही है इस स्कीम के अंदर, प्रॉपरली फंड प्रोवाइड नहीं किए जा रहे हैं और लैक ऑफ ऑटोनॉमी देखने के लिए मिल रही है। तो ये एक पहला इशू हो गया। दूसरा, ये बीजेपी रूल्ड स्टेट की बात कर रहे हैं। दूसरा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि केंद्र सरकार ने जो फंडिंग है उसे स्टॉप कर दी है तीन जगह पर, बंगाल में, पंजाब में और दिल्ली में। दिल्ली और पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार है और बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार है। तो नॉन बीजेपी रूल स्टेट में जो स्कीम है उसे इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा है। आम आदमी पार्टी का कहना ये है कि आप जो है हमें फोर्स कर रहे हैं पीएम श्री शुरू करने के लिए। पीएम श्री क्या है? प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया। इस स्कीम के अंदर जो है चौदह हज़ार पाँच सौ गवर्नमेंट स्कूल डेवलप किए जाने हैं। तो जो गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट, वो ये कह रही है कि आप जो स्कूल्स हैं सरकारी उसे पीएम श्री में कन्वर्ट करिए। आम आदमी की पार्टी कह रही है कि हम ऑलरेडी इस तरह का इनिशिएटिव चला रहे हैं स्कूल फॉर एक्सीलेंस, तो हम नाम क्यों बदलें। टीएमसी का कहना भी यही है कि भाई हम पीएम श्री नाम रख रहे हैं और साठ परसेंट पैसा आप दे रहे हो, लेकिन चालीस तो हम दे रहे हैं, सारा क्रेडिट आप ले रहे हो। तो यहाँ पर क्रेडिट की होड़ लग गई है नॉन बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में और केंद्र सरकार के बीच में। ऑब्वियस है कि सरकार जो है वेलफेयर स्कीम ला रही है तो वो क्रेडिट लेना चाहेगी, लेकिन यहाँ पर दोनों स्टेट और सेंटर के बीच में ये टसल चल रही है, specially non BJP ruled state में। पर इस जो क्रॉस हेयर है उसमें कौन कॉट हो रहा है? बच्चे। किसका नुकसान हो रहा है? बच्चों का नुकसान हो रहा है, क्योंकि फंडिंग नहीं मिलेगी तो प्रॉपरली स्कीम इंप्लीमेंट नहीं होगी, अच्छे स्टैंडर्ड के स्कूल नहीं बनेंगे और फिर नुकसान किसका होगा? बच्चों का ही होने वाला है। सो ऑलरेडी हम जानते हैं कि इंडिया का एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा नहीं है, पुअर लर्निंग आउटकम्स हैं, इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर है, लैक ऑफ ट्रेन टीचर्स हैं और disparity in access and quality of education है, ये सारी चीज़ें हैं। और अगर इस तरीके से फंड विथहोल्ड किए जाते हैं तो ये जितने भी चीज़ें हैं जिनके लिए सरकार काम कर रही है वो सारे एफर्ट्स जो है डीरेल हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं, है ना, अपोजिशन रूल स्टेट की जो पार्टीज़ हैं उनको और केंद्र सरकार को, है ना, नेगोशिएशन करना चाहिए और कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत है ताकि बच्चों का ओवरऑल नुकसान ना हो। अगर आप दिल्ली की बात करें, दिल्ली में अच्छा काम किया है अरविंद केजरीवाल ने, नो डाउट स्कूल एजुकेशन में एटलीस्ट अच्छा काम किया है, लेकिन स्टिल अगर आप दिल्ली में देखें तो लर्निंग आउटकम और स्कूल एनरोलमेंट अभी भी इम्प्रूव हो सकते हैं। ये चैलेंजेस अभी भी बने हुए हैं according to A S E R report, और यही चैलेंजेस पंजाब में भी हैं और यही वेस्ट बंगाल में भी। सो एक जो है जो भी इश्यूज़ हैं इनको ओवरकम करने की ज़रूरत है और ये जो पॉलिटिकल टसल चल रही है इसे ख़त्म करने की ज़रूरत है ताकि बच्चों का नुकसान ना हो। चीज़ें क्लियर है क्या? तो ये बस आर्टिकल था। हमारे लिए मेन क्या है, ये समग्र शिक्षा अभियान, ठीक। इसमें आपको स्टेट पीसीएस वगैरह में ये स्कीम पूछ ली जाएगी कि कौन-कौन सी सब स्कीम्स है इसके अंदर, और आपको मेंस के आंसर में इस स्कीम के बारे में लिखना है, है ना। चीज़ें क्लियर है क्या? ठीक, तो ये हमारा आर्टिकल था। That's it for today. Thank you and enjoy your day.